और मेरे भाइयों बहनों, अभी नई नई चुनी हुई सरकार काम करना शुरू कर रही है और जिस तरह का मैसेज, जिस तरह के काम का मैसेज को बता देता हूं। मैं थोड़े दिन पहले गुजरात गया, थोड़े दिन पहले हिमाचल भी गया, वहां भी दोनों जगह मुझे लोगों ने कहा जी, पहले मैं कहीं जाता था ना, पंजाब भी आता था तो लोग मुझसे पूछते, किसी और कोने में जाता था देश में, असम भी गया, केरल भी गया, हर जगह पूछते थे दिल्ली में बड़े अच्छे काम हो रहे हैं जी, दिल्ली जैसे काम कराओगे कि नहीं, सरकार आ जाएगी तो। अभी लोग मेरे को पूछते हैं जी दिल्ली और पंजाब जैसे काम होंगे कि नहीं होंगे ये बताओ। चंद महीने में, दो महीने तीन महीने के अंदर अंदर माननीय हमारे मुख्यमंत्री भगवंत मान जी और आपकी चुनी हुई लोकप्रिय सरकार की ये इमेज पूरे देश में बन गई है कि पंजाब के लोगों ने इस बार बहुत शानदार काम करने वाली सरकार चुनी है, बहुत तेजी से काम करने वाली सरकार चुनी है। और हो भी क्यों ना हो, मैं जब चुनाव चल रहा था पंजाब का, तो चुनाव की घोषणा होने से पहले पंजाब के छोटे-छोटे बहुत सारे शहरों में गया। भगवंत भाई ने आदेश दिया कि जाके व्यापारियों से बात करना जरूरी है, क्योंकि सरकार तो बन रही है पर व्यापारियों की बात को समझने के लिए ऐसा नहीं लगाएंगे हम सरकार बनाने से पहले व्यापारी की बात समझेंगे। तो उसके सिलसिले में मैं जगह-जगह गया, पंजाब के छोटे-छोटे कस्बों में, बड़े-बड़े व्यापारी शहरों में मुझको हर जगह ये सुनने को मिला, सर व्यापारी मेहनत करता है लेकिन इंस्पेक्टर सरकार के अलग-अलग विभागों में बैठे इंस्पेक्टर उसको उसकी मेहनत की कमाई से रिश्वत मांगने में दुखी कर देते हैं, उसको रिश्वत मांग मांग के दुखी कर देते हैं। तो जब आपकी चुनी हुई सरकार बनी, आपने केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस, भाई केजरीवाल जी और भगवंत मान जी को एक मौका दिया काम करने का, तो अगर आपको हो सकता है बहुत सारी चीजों में ध्यान ना हो, पहला फैसला कौन सा फैसला दूर, लेकिन मैं दिल्ली में बैठ के देख रहा था कि मेरी चुनी हुई सरकार, मेरे, मेरी पार्टी की सरकार, मेरे सपनों वाली सरकार कर क्या रही है वहां पे। सबसे पहला फैसला पंजाब के व्यापारी को रिश्वतखोरी से छुट्टी दिलाने का लिया। सबसे पहला कदम जो मान साहब की सरकार ने, पंजाब में aam aadmi party की सरकार ने उठाया कि पंजाब में किसी आदमी को अब रिश्वत नहीं देनी पड़ेगी और खास तौर से व्यापारी को अपने छोटे-छोटे लाइसेंस के लिए, छोटे-छोटे कागज के लिए जो रिश्वत देनी पड़ती है, बिल्कुल जीरो कर दी जाएगी। और जो ऐसे हिम्मत करेगा, मान साहब की सरकार में जो रिश्वत मांगने की हिम्मत करेगा, उसको जेल भिजवा दिया जाएगा, उसका कॉल नंबर, उसका फोन नंबर जारी कर दिया, कर दिया। और आज मैं अपना अनुभव बता रहा हूं, मैं जितने शहरों में गया वहां के बहुत सारे व्यापारियों ने के पास में मेरे नंबर हैं।
सारे लोग मुझे फोन कर करके कहते हैं जी बाकी तो अभी पांच साल हैं सरकार में, बहुत सारे काम होंगे, बहुत सारे कामों पे हमें बड़ी उम्मीद है, धीरे धीरे आप हो सकता है करके दिखाओ, लेकिन ये काम आपने, आपकी सरकार ने शानदार कर दिया है कि पंजाब के व्यापारी को अब अपने छोटे-छोटे किसी काम के लिए धक्के खाने नहीं पड़ते, रिश्वत नहीं देनी पड़ती, उसका काम बिना रिश्वत के होने लगा है। ये बार माननीय मुख्यमंत्री भगवंत मान जी के नेतृत्व में बनी सरकार पहली बार ऐसा बजट बनाने जा रही है जिसके लिए वित्त मंत्री ने छोटे-छोटे कस्बों में, शहरों में जा जा के व्यापारियों से मुलाकात की और पूछा बताओ क्या चाहिए। उन्होंने मेरी जानकारी में मुझे बताया वित्त मंत्री जी ने कि उन्होंने 25 शहरों में जा जा के छोटे-छोटे कस्बों की व्यापारियों से, दुकानदारों से, बिजनेसमैन से, इंडस्ट्री से, सबसे जा जा के पूछा बताओ भाई अपने बजट में क्या चाहिए। और मुझे उन्होंने बताया कि उसके आधार पे मान साहब और चीमा साहब वित्त मंत्री जी बजट तैयार कर रहे हैं। पंजाब का पहला बजट व्यापारियों से पहली बार बात करके बनाया गया बजट होगा। ये व्यापारियों के साथ काम करने वाली, व्यापार को बढ़ाने वाली सरकार है, एक सख्त फैसले लेने वाली सरकार, तेजी से काम करने वाली सरकार। जितने फैसले जितने मान साहब ने मुख्यमंत्री बनने के बाद लिए हैं, आप याद करो पिछले सालों ने दस-दस खेती नहीं लेते थे। लोग कहते थे जो चुनाव में लिख के आए हैं वो पांच साल बाद बात करना, साढ़े चार साल बाद बताएंगे कुछ करेंगे कि नहीं करेंगे, उस पर कोई ऐलान करते हैं। नौजवान नौकरी मांग रहा था, आज केंद्र में बैठी सरकार ने नौजवानों के साथ धोखा करते हुए जो नौकरियां उसके लिए उपलब्ध नहीं थी वो भी छीन ली उससे। सेना में जाने का सपना देखने वाले नौजवान की नौकरियां छीन के चार-चार साल की नौकरी में बदल दिया। इधर मान साहब की सरकार है, आपकी चुनी हुई सरकार है, जिसने सरकार में आते ही, शपथ लेते ही पच्चीस हजार नौजवानों को नौकरी देने का फैसला ऐलान नहीं किया। सिर्फ ये नहीं कहा कि हम पक्की नौकरी देंगे पच्चीस हजार लोगों को, भर्तियां निकाल दी, वैकेंसी निकाल, हजारों लड़के लड़कियों की भर्तियां हो चुकी हैं उन पदों पे जिनको दो महीने पहले ऐलान किया था। पच्चीस हजार में से हजारों नौकरियां मिल चुकी हैं और मुझे बड़ा गर्व है। कोई नहीं था, ये राजनीतिक माफिया था। राजनीतिक माफिया के निक-, शिकंजे से निकाल निकाल के सरकार के खाते में डाल दिए। अभी तक ऐसी सरकारें होती थी जो सरकार के खाते से जमीन निकाल के नेताओं के खाते में डालती थी। आज आपके बीच ऐसी सरकार आई है जो ना-, माफियाओं के कब्जे से जमीन निकाल निकाल के सरकार के खाते में ला रही है और इसको सेल की राजनीति पे मुझे गर्व है भगवंत मान जी की राजनीति पे कि ये लोग चार साल की नौकरी देने का झुंझुना नहीं पकड़ा रहे नौजवानों के हाथ में। मैंने उनसे पूछा कि कितने करोड़ की जमीन छुटा दी, तो मोटे तौर पे उन्होंने मुझे बताया, एक बार चार्ट भेजा था मान साहब, मेरा भी मन खुश होता रहता है दिल्ली में बैठ के। एक बार मुझे व्हाट्सएप भेजा उन्होंने, तब तक छह हजार करोड़, छह हजार एकड़ नहीं थी, तब तक कुछ कम थी उस वक्त तक।
उन्होंने एवरेज बताया मुझको, तो कोई जमीन 25 करोड़ एकड़ भी है और कोई जमीन 50 लाख रुपए एकड़ की भी है। मान लो मैं मोटे मोटे तौर पे कहूं, एक अगर एवरेज पूरे पंजाब में जहां जहां जमीनें इन्होंने छुटाई हैं, 1 करोड़ रुपए एकड़ की भी जमीन छुटी है तो 6000 एकड़ जमीन 6000 करोड़ की छुटा दी। पिछली सरकारें कहती थी चुनाव के लिए पैसा है, छतों पे हेलीकॉप्टर लगाने के लिए पैसा है, जनता के लिए पैसा नहीं है। ये सरकार कह रही है अरे जमीन है, पैसा है, अब आप काम करेंगे। काम करना शुरू कर दिया है। मान साहब ने नहीं कहा कि 25,000 लोगों को नौकरियां कैसे दूं, पैसा आएगा तब देंगे, देना शुरू कर दिया है। ये सारी चीजें आज आपके बीच में सच हो रही हैं। अभी स्कूल, अस्पताल, कॉलेज बनवाने का काम शुरू हो रहा है। अभी पंजाब में व्यापार को नए सिरे से उठाने का काम शुरू हो रहा है। गांवों को, किसानी को नए सिरे से उठाने का काम शुरू हो रहा है। पहली बार प्रिंसिपल्स के साथ मुख्यमंत्री जी ने संवाद किया। प्रिंसिपल्स बोले जी हमको तो पता ही नहीं था मुख्यमंत्री कैसे दिखते हैं। पहली बार रूबरू सामने बिठा के सारे स्कूल के प्रिंसिपल्स के साथ संवाद किया। स्कूलों को सुधारने का काम शुरू हो रहा है। इतनी ईमानदार और इतनी तेजी से काम करने वाली सरकार के साथ मिलके बस आपके बीच अब यही विनती लेके आया हूं कि 23 तारीख को अब वोट होगा संगरूर लोकसभा के लिए, उस लोकसभा के लिए जिसको आपके हरमन प्यारे मान साहब ने खाली करके मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठे हैं, उस कुर्सी पे वापस ऐसे आदमी को बिठाइए जो आपके बीच का हो, आपकी तरह सोचता हो, आपकी जरूरतों को समझता हो और उसी पागलपन से काम करता हो जैसे पागलपन के लिए आपको जरूरत है, ईमानदारी से काम करता हो उसके लिए जरूरत है। और जो लोकसभा में जाए तो आपकी काम करने वाली सरकार के काम को रोकने पे बात ना करे, बल्कि लोकसभा में जाके पंजाब की आवाज उठाए जैसे मान साहब उठाते रहे हैं, वैसे जाके लोकसभा में जाके एक एक पंजाबी को गर्व हो कि हमने संगरूर का सांसद दिया है। अभी बाकी सांसद तो पता नहीं क्या कर रहे लोकसभा के, यहाँ पे आप जानते हो, लेकिन ऐसा सांसद दीजिए, ऐसा सांसद भेजिए वोट लगा के जो पूरा पंजाब जिस पे गर्व करे कि यार पंजाब की बात तो हमारा ये सांसद उठाता है जैसे मान साहब उठाते रहे हैं। तो मैं आपके बीच यही फिर से विनती लेके आया हूं कि बहुत तेजी से और बहुत शानदार तरीके से और बहुत सख्त तरीके से आपकी सरकार काम कर रही है पंजाब में। इस सरकार को और मजबूत करने के लिए, मान साहब के हाथ मजबूत करने के लिए, केजरीवाल जी के हाथ मजबूत करने के लिए 23 तारीख को सब झाड़ू पे बटन दबाइएगा और झाड़ू पे एक एक बटन दबा मान साहब के हाथ को और मजबूत करेगा, इनके काम को और मजबूत करेगा और आपका आज का दबाया हुआ बटन इनको अगले 5 साल काम करने के लिए लगातार ताकत देता रहेगा। मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आपने लोकसभा में पहुंचाने की एक और जिम्मेदारी निभानी है 23 तारीख को। बोले सो निहाल, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਮਨੀਸ਼ ਸਰ। ਸਾਥੀਓ, ਇੱਕ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਕਿ action speaks louder than words. ਬੰਦੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਉਹਦੇ ਭੇਜ ਕੇ ਨੂੰ ਘੇਰ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼।